हेलो दोस्तों, एक स्टॉक लेकर आए हैं जो बेस्ट स्टॉक है जब हम डिविडेंड की बात कर रहे हैं पिछले 20 सालों में, और ये डिविडेंड तो दे ही रहा है लेकिन इसने निफ्टी से भी डबल रिटर्न दिया हुआ है पिछले 20 सालों में दोस्तों, और ये साल दर साल डिविडेंड को इंक्रीज कर रहा है। और हमने यहाँ पर क्यों सिलेक्ट किया है ये जो स्टॉक है पाँच पैरामीटर्स पर, उसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों ये डिविडेंड एरिस्टोक्रेट स्टॉक होते हैं, तो ये अपनी जो कैपिटल आपने जो लगाई है लॉन्ग टर्म में आपको रिटर्न भी देते हैं और आपको डिविडेंड भी देते रहते हैं, और हर साल अपना डिविडेंड का जो पे आउट है ये भी बढ़ाते रहते हैं। और खासकर ये स्टॉक्स इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं जैसे अभी जो मार्केट है बियर मार्केट में जहाँ पर अनसर्टेनिटी है, लेकिन एटलीस्ट इनका बिजनेस ग्रो हो रहा होता है तो डिविडेंड की सर्टेनिटी इन्वेस्टर को बिल्कुल रहती ही है दोस्तों। तो ग्रोथ अपॉर्चुनिटी इन कंपनियों में बहुत ज्यादा रहती है। नाम है कंपनी का ओरेकल फाइनेंशियल सर्विसेज दोस्तों। ये ओरेकल कॉर्पोरेशन यूएस जो है उसकी सब्सिडरी है, और निफ्टी का रिटर्न अगर आप देखेंगे 20 सालों में 14.3% है, और ओरेकल का रिटर्न देखिए दोस्तों डबल रिटर्न है, 28% का स्टॉक का रिटर्न है। 2002 मतलब 20 साल पहले एक रुपया पच्चीस पैसे का उन्होंने डिविडेंड दिया था, और आज 2022 में 190 रुपीस का डिविडेंड दिया हुआ है। शेयर प्राइस अभी अगर आप देखेंगे शेयर प्राइस तो सबके गिरे हुए हैं, ओरेकल का भी शेयर प्राइस गिरा हुआ है, तो कम से कम लगभग 6% की डिविडेंड यील्ड यहाँ पर हो रही है। तो ओरेकल काम क्या कर रही है? IT sector की कंपनी है, मिड कैप कंपनी है, और मैं कंपैरिजन भी थोड़ी देर में करने वाला हूं। तो cloud migration, banking and finance जो कंपनियाँ हैं ज्यादा से ज्यादा क्लाउड माइग्रेशन में फोकस कर रही है, कोर बैंकिंग में फोकस कर रही है, और अभी भी कोर बैंकिंग का पेनिट्रेशन सिर्फ 18% है, तो ग्रोथ के भी इसके बहुत ज्यादा चांसेस हैं। मार्जिन भी उन्होंने पिछले कुछ सालों में, 4-5 सालों में 26% से 46% अपने मार्जिन भी बढ़ाए हैं। कंपनी अगर आप देखेंगे एक ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। अब हम यहाँ पर ओरेकल का कंपैरिजन करते हैं दोस्तों, जो उनके जो पीयर हैं उनसे। तो देखिए जैसे ये ओरेकल है, Persistent, Coforge, Mphasis, Mindtree, L and T Infotech. तो देखिए अगर आप देखेंगे, अगर आप वैल्यूएशन के हिसाब से भी, तो ओरेकल का वैल्यूएशन 14.5 परसेंट, 14.5 टाइम्स है, और बाकी सबका वैल्यूएशन 30 से ऊपर है। बस माइंडट्री देखिए थोड़ा सा 30 से नीचे है। प्राइस टू बुक देखेंगे 4.55 है, बाकी सबका आप देख सकते हैं 7, 8, 9 के आसपास है। रिटर्न ऑन इक्विटी 31.2 है, और जैसे परसिस्टेंट का 20 है, फिर 29 है कोफोर्ज का, एम्फासिस 27 है, फिर माइंडट्री थोड़ा आसपास आ रहा है, 30 के आसपास आ रहा है। तो कहीं ना कहीं रिटर्न ऑन इक्विटी जो है यहाँ पर पी रेशियो जो है, यहाँ पर in fact P ratio PB ratio कम है, रिटर्न ऑन इक्विटी अगर आप ओरेकल का देखेंगे तो यहाँ पर ज्यादा है अपने पीयर्स के साथ कंपैरिजन में। तो कहीं ना कहीं वो जो वैल्यूएशन है, वैल्यूएशन में जो उनके जो कॉम्पिटिटर्स हैं उनको थोड़ा ज्यादा वैल्यूएशन मिला है और ओरेकल कहीं ना कहीं सस्ता है। और अगर आप देखेंगे नेटवर्थ भी देखेंगे तो अभी फिलहाल ओरेकल की 7,100 करोड़ की है। तो दोस्तों ये जो वीडियो जो मैं लाया हूं, ये जो कंटेंट जो मैं लाया हूं, ये मैं चूंकि मिंट को मैं यहाँ पर सब्सक्राइब मैंने किया हुआ है और आप भी इनफैक्ट ये ऐसे जो डेटा है, यूनिक डेटा है, आपको भी मिल सकते हैं। और अगर आप अर्ली फाइनेंशियल AZadi के सब्सक्राइबर हैं तो आपको 25% का मिंट में आपको जो प्रीमियम प्लान्स हैं वहां पर आपको डिस्काउंट मिल सकता है। यहाँ पर दो साल के प्लान पे twelve hundred seventy five rupees का यहाँ पर आपको डिस्काउंट मिलेगा और एक दिन की कीमत कुछ पांच रुपए पच्चीस पैसे के आसपास है, जो कि बहुत ही एक स्टील डील है मुझे ऐसा लगता है। तो आप उसको भी एक्सप्लोर कर सकते हैं। मैंने लिंक नीचे दी हुई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिंट प्रीमियम की। दोस्तों अब कौन से पांच क्राइटेरिया है जहां पर ओरेकल को यहां पर चुना गया है, क्योंकि बहुत सारी कंपनियां जो डिविडेंड देती रहती हैं, जैसे आरईसी है, पीएफसी है, कोल इंडिया है, तो वो सब कंपनियां हैं। प्राइवेट में दूसरी कंपनियां भी हैं, आईटीसी भी जैसे कंपनी है, तो ओरेकल ही क्यों? तो देखिए फंडामेंटली स्ट्रांग कंपनी है, यहां पर जो पेरेंट है वो भी बहुत स्ट्रांग है, ओरेकल कॉर्पोरेशन। उसके अलावा ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स ओरेकल के अगर आप देखेंगे तो ज्यादा है, ग्रोथ है, बीएफएसआई सेगमेंट में उनका ज्यादा से ज्यादा बिजनेस है, वहां पर ग्रोथ की गुंजाइश है। रिटर्न ऑन इक्विटी हमने देखा ही बहुत ही अच्छा रहा है और अपने जो पीयर्स हैं उनके कंपैरिजन में भी अंडर वैल्यूड भी है। हमने देखा पी रेशियो, पीबी रेशियो अपने जो मिड कैप की जो IT companies हैं उनके साथ अगर आप कंपेयर कर रहे हैं तो ये सस्ते में भी मिल रहा है। फिर ट्रैक रिकॉर्ड है डिविडेंड पेमेंट का, तो उन्होंने डिविडेंड भी कॉन्सिस्टेंटली दिए हुए हैं और अपना जो डिविडेंड का जो, जो पे आउट है 20 सालों में उन्होंने वो भी इंक्रीज किया हुआ है। तो ये सब कुछ चीजें ओरेकल को इंटरेस्टिंग बनाती है। लेकिन इंपॉर्टेंट है, अच्छी कंपनी अगर हो तो सिर्फ तीन महीना छह महीने के बारे में नहीं सोचना, दो साल पांच साल दस साल के बारे में सोचना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये रिटर्न किनको मिले होंगे? मुझे नहीं लगता बहुत इन्वेस्टर्स को मिले होंगे, छोटे बहुत कम इन्वेस्टर्स ही होंगे, क्योंकि 20 साल इन्वेस्टेड रहना भी एक बहुत एक टफ एक, एक कला है। स्टॉक मार्केट प्राइस ऊपर नीचे जाते ही रहते हैं दोस्तों। तो जो डिविडेंड स्टॉक्स हैं खासकर ऐसे अनसर्टन टाइम में बहुत ही हेल्पफुल होते हैं, क्योंकि एटलीस्ट आपके बैंक अकाउंट में कुछ पैसा आता रहता है, पैसिव इनकम आती रहती है और ये सब स्ट्रॉन्ग बिजनेसेस होते हैं। तो स्ट्रॉन्ग बिजनेसेस हैं तो ऊपर नीचे कुछ भी मार्केट हो, रेट हाइक हो या नहीं हो, इनको बहुत फर्क नहीं पड़ता है। और जो बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं वो ऐसे टाइम में इन सब कंपनियों को धीरे-धीरे एक्युमुलेट भी करते रहते हैं, क्योंकि डिविडेंड यील्ड जो होती है बहुत अट्रैक्टिव होती है। तो डिविडेंड यील्ड अट्रैक्टिव होती है तो शेयर प्राइस का भी गिरना कुछ हद तक एक तरीके से वो भी रोका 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 जा सकता है, तो वो भी बहुत ज्यादा नहीं करते हैं, रिस्क कम होती है स्टॉक्स में इन दोस्त, दोस्तों। तो ये एक ल्यूक्रेटिव इन्वेस्टिंग स्ट्रेटेजी है कि नहीं कि ग्रोइंग कंपनी हो और डिविडेंड भी वो ग्रो कर रही हो, सस्ते में मिल रही हो, रिटर्न ऑन इक्विटी ज्यादा हो, तो क्या आपके लिए ये एक ल्यूक्रेटिव इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी है या नहीं, जरूर बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में। आपको ओरेकल एक नया नाम आपको मिला है, आपको पसंद आया या नहीं, जरूर बताइएगा। धन्यवाद आपके टाइम के लिए, और लिंक के जो Livemint के जो प्लान्स हैं उनको जरूर एक्सप्लोर करिएगा। Thank you very much दोस्तों, धन्यवाद।